अब फर्टिलाइजेशन में एक और मिलती जुलती टर्म आती है जिसको हम बोलते हैं पार्थेनोजेनेसिस। तो देखो पार्थेनोजेनेसिस क्या होता है? Formation of new individual without fertilization. एक ये प्रोसेस होती है जिसके अंदर क्या होता है कि जो फीमेल ऑर्गेनिज्म होता है वो कन्वर्ट हो जाता है नए ऑर्गेनिज्म के अंदर, उसको फर्टिलाइजेशन की ज़रूरत नहीं होती, या हम कह सकते हैं उसको मेल पार्टनर की ज़रूरत नहीं होती। जो फीमेल पार्टनर है वही डायरेक्टली कन्वर्ट हो जाता है नए ऑर्गेनिज्म के अंदर विदाउट फर्टिलाइजेशन। इसको हम बोलते हैं पार्थेनोजेनेसिस। तो हम इसको यहाँ से पढ़ सकते हैं। देखो, the phenomena of development of female gamete directly into an individual without fertilization. जो फीमेल गैमेट है वो डायरेक्टली कन्वर्ट हो जाता है नए ऑर्गेनिज्म के अंदर विदाउट फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन के बिना। इसको हम बोलते हैं पार्थेनोजेनेसिस। और ये किसके अंदर होता है? एग्जाम्पल क्या इसका? Honey bees, lizard and bird, इनके अंदर होती है। उसके बाद ये सिंपल सा डिफरेंस है एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन और इंटरनल फर्टिलाइजेशन का। एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन क्या होता है कि जब मेल और फीमेल गैमेट का फ्यूज़न बाहर के एनवायरनमेंट में हो, या हम कह सकते हैं बॉडी के आउटसाइड हो, उसको बोलते हैं एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन। जब वो इनसाइड हो उसको बोलते हैं इंटरनल फर्टिलाइजेशन। ठीक है, उसके बाद अब आ जाता है थर्ड इवेंट हमारा। हमने प्री फर्टिलाइजेशन कर लिया, उसके बाद फर्टिलाइजेशन कर लिया, थर्ड आ जाता है हमारा पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट। उसके अंदर मैंने पहले ही लिखा था यहाँ पे कि इसके अंदर दो स्टेजेस होती हैं। देखिए, जाइगोट बनता है और एम्ब्रियो बनता है। तो देखो सबसे पहली स्टेज आती है जाइगोट डेवलपमेंट। ठीक है, सबसे पहले देखिए, these include development of zygote and embryo after fertilization. तो जाइगोट जो बनता है वो कैसे बनता है, हमें पता है कि देखो एक मेल गैमेट होता है, एक फीमेल गैमेट होता है, ये भी हैप्लॉइड होता है सिंगल एन, ये भी हैप्लॉइड होता है। ये दोनों आपस में जुड़ जाते हैं as in the process of fertilization, और इनसे क्या बन जाता है, जाइगोट। तो जाइगोट क्या होता है, टू एन, मतलब ये जाइगोट क्या है, ये एक डिप्लॉयड स्ट्रक्चर होती है। ठीक है, तो देखो उसके बाद देखो कि जो जाइगोट जब बन जाता है तो जाइगोट से आगे क्या बनता है, उससे एम्ब्रियो बन जाता है। तो देखिए जो जाइगोट होता है, जाइगोट के अंदर आगे क्या हो जाती है, डिवीज़न हो जाती है, और डिवीज़न के बाद उसका सेल नंबर इंक्रीज कर जाता है और जाइगोट कन्वर्ट हो जाता है एम्ब्रियो के अंदर। तो देखो यहाँ एम्ब्रियोजेनेसिस में the process of development of embryo from the zygote is called embryogenesis. ठीक है, अब एम्ब्रियोजेनेसिस में क्या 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 होता है, zygote undergo cell division. Zygote की क्या होती है, माइटोसिस होती है, और उससे उसका सेल नंबर इंक्रीज हो जाता है। और उसके बाद सेल नंबर इंक्रीज करने के बाद सेल क्या हो जाते हैं, मैच्योर हो जाते हैं, उनकी डिफ्रेंशिएशन हो जाती है, वो मैच्योर हो जाते हैं और कन्वर्ट हो जाते हैं किसके अंदर, किसी भी स्पेशलाइज्ड टिश्यू या ऑर्गन के अंदर। ठीक है, उसके बाद देखो एनिमल्स होते हैं दो तरीके के, ये ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हर साल आ जाता है कि दो तरीके के एनिमल्स होते हैं, एक होता है ओवीपेरस, एक होता है विविपेरस। देखो ओवीपेरस वो एनिमल्स होते हैं जो अंडे देते हैं, विच ले एग्स, और विविपेरस वो एनिमल होते हैं जो अपने बच्चों को जन्म देते हैं। ठीक है, तो देखो यहाँ पे सिंपल एग्जाम डिफरेंस हम इसको समझेंगे। Oviparous animals lay fertilised egg, ये फर्टिलाइज्ड एग देते हैं। Viviparous animals give birth to young one, ये अपने बच्चों को जन्म देते हैं। ठीक है, अब एक बात सोचने की है, ओवीपेरस एनिमल्स के बच्चे ज़्यादा सेफ रहते हैं क्या विविपेरस एनिमल्स के अंदर? ये क्वेश्चन आता है। देखिए ऑब्वियस सी बात हमें सब पता है कि ओवीपेरस एनिमल में क्या है, बच्चा जो है वो शरीर के बाहर बन रहा है, वो एग के अंदर है, तो कोई भी प्रेडेटर, कोई भी शिकारी आके उसके अंडे को तोड़ सकता है। तो ये क्या है, ओवीपेरस एनिमल्स के जो बच्चे होते हैं वो हमेशा रिस्क में होते हैं। लेकिन विविपेरस एनिमल क्या होता है, ये अपने बच्चों को जन्म देते हैं, तो इनके जो बच्चे हैं वो सेफ होते हैं मदर के अंदर। ठीक है, ये देखिए देर है, chances of survival of young ones is less, इसमें जो बच्चे होते हैं उनकी जीने के जो चांस है वो कम होते हैं, और विविपेरस के अंदर chances of survival of young ones is more, इसमें जीने के वो क्या होते हैं चांसेस उनके ज़्यादा हो जाते हैं। एग्जाम्पल ओवीपेरस का क्या है, बर्ड्स, रेप्टाइल्स, और विविपेरस का मैमल्स, ह्यूमंस भी विविपेरस में ही आते हैं। ठीक है, ये हमें पता ही है, हमने लास्ट ईयर भी ये चीज़ की थी कि सीड और फ्रूट क्या होता है। तो फर्टिलाइज्ड ओव्यूल हम कह सकते हैं ripened ovule is called seed and ripened ovary is called fruit. ठीक है, और जो फ्रूट बनता है उसके आउटर मोस्ट कवरिंग को क्या बोलते हैं, पेरिकार्प, ये हमने डिस्कस किया था। तो ये यहाँ तक हमारा क्या था, फर्स्ट चैप्टर था ये। ठीक है, कोई भी डाउट होए आप मुझसे पूछ सकते हो। Thank you.